ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से अध्याय एक, छोड़ो चिंता दुश्चिंता को। अत्यधिक भय एक खतरनाक भावना है। हम नियमित अभ्यास से भय को दूर कर सकते हैं। इस महत्वपूर्ण मुद्दे पर इस कड़ी में चर्चा की गई है। आइए अब हम सुनेंगे स्वामी जगदात्मानंद जी की ही वाणी। अभ्यास से भय का नाश करो, अभ्यास से भय का नाश करो। धैर्य और अध्यवसाय के द्वारा हम किसी भी शारीरिक या मानसिक क्रिया को अपनी आदत तथा स्वभाव का एक हिस्सा बना सकते हैं। निम्नलिखित उदाहरण दर्शाते हैं कि किस प्रकार अभ्यास तथा अध्यवसाय के द्वारा आदतें बनती हैं। स्नान करने की आदत डालकर मनुष्य स्वच्छ रहता है। दान की आदत डालकर मनुष्य उदार होता है। ध्यान के अभ्यास से मनुष्य प्रबुद्ध हो जाता है। क्षमा की आदत डालकर मनुष्य दयालु होता है। हमेशा चिंता करते रहने से मनुष्य हताश होता है। आत्मविश्वास विकसित करके मनुष्य सफलता पाता है। निरंतर भयभीत रहने से मनुष्य कायर बन जाता है। सहानुभूति के अभ्यास से मनुष्य उदार हो जाता है। किसी व्यवहार को योजनाबद्ध रूप से कुछ काल तक जारी रखने से वह आदत में परिणत हो जाता है। किसी आदत को आसानी से छोड़ा नहीं जा सकता। उसे छोड़ने से लगता है कि हमारी कोई चीज खो गई है। किसी आदत में बाधा पड़ने से पूरे दिन का कार्य बेकार हो सकता है। अच्छे चरित्र तथा सदाचार के विकास के लिए भली आदतें बुनियाद के समान हैं। मन में बारंबार आने वाले विचार और भावनाएं हमारे स्वभाव तथा चरित्र का निर्माण करती हैं।
जैसे चिंता, प्रफुल्लता, क्रोध तथा शांति मन की वे दशाएं हैं जो आदत डालने से पैदा होती हैं। निर्भयता भी एक ऐसी ही आदत है। हमारे स्वभाव का अंग बन चुकी यह आदत नियमित तथा व्यवस्थित अभ्यास का परिणाम है। यदि हम अटूट नियमितता के साथ अपने मन में निर्भयता एवं साहसपूर्ण विचारों का पोषण करें तो क्रमशः हमारा भय लुप्त हो जाएगा और निर्भयता हमारे मन का एक स्थायी भाव हो जाएगा। यदि हम अटूट नियमितता के साथ अपने मन में निर्भयता एवं साहसपूर्ण विचारों का पोषण करें तो क्रमशः हमारा भय लुप्त हो जाएगा और निर्भयता हमारे मन का एक स्थायी भाव हो जाएगा। सोचो, एक बच्चा किस प्रकार वर्णमाला लिखने की कला सीखता है। वह प्रत्येक अक्षर के घुमावों का बारंबार निरीक्षण करते हुए और निरंतर उसे लिखने का अभ्यास करते हुए प्रत्येक अक्षर को सीख जाता है। किसी आदत को डालने या दूर करने के इच्छुक व्यक्ति को भी बड़े धैर्यपूर्वक अग्रसर होना होगा और धीरे धीरे परंतु दृढ़तापूर्वक प्रगति करनी होगी। धैर्य खो देने पर हम किसी भी क्षेत्र में सफल नहीं हो सकते। धैर्य खो देने पर हम किसी भी क्षेत्र में सफल नहीं हो सकते। एक पंक्ति के बिंदुओं को क्रम से जोड़कर हम वृत्तों, वर्गों, त्रिभुजों, आयतों तथा षड्भुजों के अगणित रूप बना सकते हैं। जब हम छोटे छोटे कार्य भी एकाग्रता तथा व्यवस्थित रूप से करते हैं तो हमारे चरित्र को एक आकार मिल जाता है। स्वामी जगदात्मानंद जी लिखे हैं, जब हम छोटे छोटे कार्य भी एकाग्रता तथा व्यवस्थित रूप से करते हैं तो हमारे चरित्र को एक आकार मिल जाता है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री राम कृष्णार्पणमस्तु।